नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है devendrasirofficial में। हम हर रोज की तरह बेस्ट current affair आज फिर सबसे पहले सिर्फ 10 मिनट में आपके लिए लेकर आए हैं। आज की तारीख है 27 july 2020। वीडियो शुरू करने से पहले आपको देते हैं रिक्रूटमेंट की जानकारी। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती बिहार के द्वारा, बिहार सरकार के द्वारा लगभग पाँच सौ इक्यावन पदों के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट मंगाई गई है, जिसमें भारतीय पुरुष और महिला दोनों शामिल हो सकते हैं। आप यहाँ पे ग्रेड पे भी देख सकते हैं, 5200 के साथ में 2000 का ग्रेड पे लेवल 3 यहाँ पर सामने रखा गया है। अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म आप ज़रूर भरिएगा। इसकी डिटेल पीडीएफ आपको मेरे TELEGRAM पेज पर मिल जाएगी, इसे मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। इसके अलावा इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको मेरे TELEGRAM पेज पर मिल जाएगी, चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद हो तो शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने वीडियो की। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट का 21वां अंक किसके द्वारा जारी किया गया है? तो भारतीय reserve bank, reserve bank of India के द्वारा यह फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट हमेशा जारी की जाती है। आप देख सकते हैं इसमें मुख्यतः वित्तीय स्थिरता की उप समिति और वित्तीय स्थिरता के, के जोखिमों से संबंधित विकास परिषद, it means financial stability and development council FSDC के सामूहिक मूल्यांकन के द्वारा यह जो रिपोर्ट है वो तैयार की जाती है। और इसमें वित्तीय क्षेत्र के विकास, विनियमन से संबंधित विभिन्न जो current affairs के संबंधित विषय होते हैं जो वित्तीय प्रणाली को क्या करते हैं भाई, प्रभावित करते हैं, उसी पर विचार विमर्श किया गया है। आरबीआई के हाल फिलहाल में 25वें गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, जो कि पूर्व आईएएस अधिकारी रहे हैं। ये जो रिपोर्ट है इसमें आपको पूरे डिटेल में आप समझ सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की जो मौद्रिक नीति से संबंधित जितनी बातें हैं वो आपको यहाँ पर सामने मिल जाएगी। मैंने अधिकतर रिपोर्ट का हिस्सा यहाँ पर टाइप कर कर आपके सामने रखने की कोशिश करी है, जो आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, तो आप लिखने के लिए परेशान ना हो। चलिए हम देखते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है MGTD 20 gas turbine 3D printed aircraft engine का सफल उड़ान परीक्षण करना या करने वाला कौन सा देश बन गया है या किस देश के द्वारा यह किया गया है? तो रूस के द्वारा इस थ्री डी प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन का क्या है भाई, सफल उड़ान परीक्षण यहां पर किया गया है। कहां पर किया गया है? तातारस्तान के कजानबख्श विमानन केंद्र में ऐसा किया गया है। उम्मीदें अब लगा रहा है रशिया की 2021 और 22 के आसपास अब ये क्या है भाई, इसका उत्पादन करना, प्रोडक्शन करना भी स्टार्ट कर देगा। मैं आपको बताना चाहूंगा इस थ्री डी प्रिंटेड एयरक्राफ्ट इंजन से जो प्रोडक्शन में लगने वाला समय है वो लगभग 20 गुना तक कम हो जाएगा और इसकी लागत को भी क्या है भाई, दो अधिक, दो गुने से भी अधिक की कमी की जा सकती है। ये बढ़ेगा नहीं, कमी की जा सकती। बहुत महत्वपूर्ण है। मॉस्को आपको पता है रूस की राजधानी है, विश्व का सबसे बड़ा देश है रूस, और यहाँ के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, जिन्होंने हाल फिलहाल में संविधान संशोधन करके राष्ट्रपति के पद पर 2036 तक रहने का यहाँ पर फैसला कर लिया। आप देख सकते हैं किस प्रकार से कितने हैवी होते हैं ये सब टरबाइन इंजन, जिनका सफल परीक्षण कर लिया गया है रूस के द्वारा। अगला प्रश्न देखिए, विज्ञान आधारित लक्ष्य पहल इट मींस एसबीटीआई पर हस्ताक्षर करने वाला पहला पहला भारतीय बंदरगाह कौन बन गया है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यह बन गया है Adani ports and special economic zone limited. इसे हम शॉर्ट में एपी सेज के नाम से भी जान सकते हैं। आप समझते हैं सेज का मतलब ही होता है इकोनॉमिक स्पेशल इकोनॉमिक जोन। अब यहाँ से क्या होगा, यहाँ से बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। क्यों होने वाला है, यह है क्या आखिर में एसबीटीआई? यह विज्ञान आधारित लक्ष्य निर्धारण में सर्वोत्तम प्रयासों को प्रोत्साहित करता है, साथ ही साथ स्वतंत्र रूप से कंपनियों के लक्ष्य का भी मूल्यांकन करता है। तो अब देखिए भाई, क्योंकि पहला पहला भारतीय पोर्ट बना है इसलिए प्रश्न आने की संभावना बन जाती है। किसके द्वारा? अडानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन के द्वारा। जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं पोर्ट से, उसको मैंने यहाँ पर रखने की कोशिश करी है। भाई आपको पता है भारत देश के जो सबसे बड़े पोर्ट हैं वो बारह पोर्ट हैं, जिन्हें आप ऐसे मैप पर सामने देख सकते हैं, जैसे कि कांडला का पोर्ट, मुंबई का port, JNPT Jawaharlal Nehru port terminal और मडमगांव, उसके बाद न्यू मैंगलुरु, कोचिन, तूतीकोरिन, एन्नौर, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, हादिया और कलकत्ता। तो बारह हमारे पास बड़े बड़े पोर्ट हैं जहां से इंटरनेशनल ट्रेड किया जाता है। साथ ही साथ जो बड़े बड़े पोर्ट हैं उनकी जिम्मेदारी केंद्र सरकार के पास रहती है। यह भी प्रश्न यूपीएससी में बन चुका है। आप, मेरा मानना यह है कि अगर आप यूपीएससी का पेपर देने जाते हैं तो ये सारे के सारे बारह पोर्ट के बारे में डिटेल्ड आपको जानकारी होनी चाहिए, आप इसे पढ़ लीजिएगा। हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, केरल स्थित एनबीएफसी मुथूट फिनकॉर्प के द्वारा एमएसएमई क्षेत्र के व्यवसायों को फिर से शुरू करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो रीस्टार्ट इंडिया नामक पहल की शुरुआत की है इस मुथूट फिनकॉर्प के द्वारा। अति महत्वपूर्ण पहल है। आपको पता है कि लॉकडाउन की वजह से, कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गया है एमएसएमई सेक्टर, उसी को उभारने के लिए मुथूट फिनकॉर्प का ये प्रयास है रीस्टार्ट इंडिया के द्वारा। हमारे जो सड़क परिवहन मंत्री हैं, साथ ही साथ जो एमएसएमई मंत्री भी हैं नितिन गडकरी, इन्हीं के द्वारा इसकी शुरुआत या अनावरण किया गया है रीस्टार्ट इंडिया विथ आप देख सकते हैं मुथूट फिनकॉर्प। अगला प्रश्न देखिए, डिजिटल भुगतान दिग्गज अमेजन पे ने वाहन बीमा के लिए किसके साथ साझेदारी करी? जी हाँ, आप ठीक पढ़ रहे हैं। अब अमेजन पे के द्वारा आपका जो व्हीकल का बीमा है वो भी कराया जा सकता है। इसके लिए अमेजन पे ने एको जनरल इंश्योरेंस जो बेंगलुरु स्थित एक स्टार्टअप है, इसके द्वारा यहाँ पर साझेदारी की है। अब इससे होगा क्या भाई, ये है क्या आखिर में अमेजन पे? ये अमेजन पे अमेजन इंडिया की ही एक पेमेंट इकाई है जो कि ग्राहकों को आसानी से बीमा खरीदने में मदद करेगी। साथ ही साथ जो अमेजन प्राइम के मेंबर्स हैं उनको अतिरिक्त छूट भी यहाँ पर मिलने वाली है। अमेजन पे, इसका मुख्यालय सिएटल, इट मीन्स यूएसए में। अमेजन पे इंडिया के सीईओ और एमडी हैं महेंद्र नेरुरकर और एक्रो जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड के संस्थापक थे वरुण दुआ और इसका हेडक्वार्टर पड़ता है मुंबई महाराष्ट्र में। आप देख सकते हैं किस प्रकार से थर्ड पार्टी बीमा और सारी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। कुछ स्पेशल करने की भी कोशिश कर रहा है अमेजन पे।
एको के साथ आप देख सकते हैं कोलैबोरेशन की बात यहाँ पर की जा रही है। अगला प्रश्न देखिए, BRICS chamber of commerce and industry, it means किसका? ब्रिक्स का सीआईआई के युवा नेताओं की संचालन समिति का मानद सलाहकार किसे नियुक्त कर दिया है? अति महत्वपूर्ण है। देखिए, कोई भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन होता है या संगठन होता है, वहां पर अगर किसी भारतीय की नियुक्ति होती है तो वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। खास तौर से ब्रिक्स जैसा एक संगठन जहां पर भारत अपने आप में एक रुतबा रखता है। तो इसमें युवाओं के संचालन की समिति का मानद सलाहकार नियुक्त किया गया है भारतीय व्यक्ति साहिल सेठ को। इनकी नियुक्ति वर्ष 2020 से लेकर वर्ष 2023 तक के लिए की गई है। हाल फिलहाल में यह मुंबई सीमा शुल्क में उपायुक्त के तौर पर कार्यरत हैं। तो अति महत्वपूर्ण है ब्रिक्स। आपको पता है ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, इन पांच बड़े बड़े देशों का एक समूह है जो अपने आप में विश्व में अपनी पहुंच को और भी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। आप देख सकते हैं BRICS chamber of commerce and industry को। हम अगला प्रश्न देखते हैं, विदेश से ही संबंधित है कि हाल ही में विदेश मंत्रालय में सचिव पूर्व किसे नियुक्त किया गया? It means secretary east, east मतलब एशिया, ईस्ट एशिया पूर्व का पूरे के पूरे देशों के लिए जो क्या है एक सचिव नियुक्त किया जाता है जिसके ऊपर जिम्मेदारी रहती है फॉरेन पॉलिसी की, वो नियुक्त की गई हैं भारत देश की वरिष्ठ आईएफएस अधिकारी रीवा गांगुली दास। आपको पता है हाल फिलहाल में ये बांग्लादेश की उच्चायुक्त रही हैं। इनसे बहुत सारे क्वेश्चन बार बार आते रहे हैं कि बांग्लादेश में भारत का उच्चायुक्त कौन रहा है, तो रीवा गांगुली दास ही थी। अब यह सचिव पूर्व बन गई हैं तो ये विजय ठाकुर सिंह की यहाँ पर जगह लेने वाली हैं जो कि 30 सितंबर को क्या रहे हैं भाई, रिटायर हो रहे हैं। आप देख सकते हैं रीवा गांगुली दास हमारी आईएफएस अधिकारी, बहुत वरिष्ठ अधिकारी हैं, इन्हें बहुत नॉलेज है इस प्रकार का। आपको याद ही होगा मैंने कुछ दिन पहले ही बताया था आपको कि बांग्लादेश में भारत के नए नए जो राजदूत है वो नियुक्त किए हुए थे विक्रम दुर्रई स्वामी, मैं आपको बता चुका हूं। वहीं पर मैंने बताया था कि रीवा गांगुली दास की ये जगह लेने वाले हैं, इसीलिए रीवा गांगुली दास को एक बड़ा पद यहाँ पर दिया गया है। आप देख सकते हैं विक्रम दुर्रई स्वामी को। इसके अलावा आपको याद होगा मैंने बताया था अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में भी नए नए राजदूत नियुक्त किए गए थे जिनका नाम था रुद्रेंद्र टंडन, ये भी आईएफएस अधिकारी हैं। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल, राष्ट्रपति अशरफ गनी, मुद्रा है अफगान अफगानी। आप देख सकते हैं रुद्रेंद्र टंडन महोदय को याद रखिएगा, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। रीवा गांगुली दास से भी क्वेश्चन बन सकता है, बांग्लादेश के जो एम्बेसडर बने हैं उनसे भी बन सकता है, दुर्रई स्वामी से, और यहाँ पर भी जो अफगानिस्तान में नए नए बने हैं क्योंकि हमारे बिल्कुल पड़ोसी देश है, यहाँ पर प्रभाव रहता है भारत देश का, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है रुद्रेंद्र टंडन महोदय से। अफगानिस्तान को आप सामने देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, इंडियन ओवरसीज बैंक के नए नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो पार्थ प्रीतम सेनगुप्ता यहाँ पर बने हैं नए नए इंडियन ओवरसीज बैंक के क्या भाई प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी। आपको मैंने बताया था कुछ दिन पहले ही कर्णम शेखर, जो बहुत प्रख्यात बैंकर हैं भारत देश के, वो रिटायर हो गए थे 30 जून 2020 को, उन्हीं की जगह यह लेने वाले हैं पार्थ प्रीतम सेन गुप्ता महोदय। हाल फिलहाल में यह एसबीआई में उप प्रबंध निदेशक के रूप में यहाँ पर कार्यरत रहे हैं। बहुत लंबा अनुभव रहा है इन्हें बैंकिंग क्षेत्र में, लगभग तीन दशक, तीस साल से भी ज्यादा का इनका अनुभव है। अब देखते हैं ये इंडियन ओवरसीज बैंक को किस ऊंचाइयों तक ले जाते हैं। मैं आपको बता चुका हूं, जब कर्णम सेन गुप्ता रिटायर हुए थे उस समय पर भी मैंने आपको current affair में चीजें बताई थी। इंडियन ओवरसीज बैंक, इसका मुख्यालय है चेन्नई, तमिलनाडु में। स्थापना हुई थी 10 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को। आप देख सकते हैं कर्णम शेखर को इंडियन ओवरसीज बैंक के साथ में। बैंकिंग वाले बच्चे टैगलाइन लिख लें, आपकी प्रगति का सच्चा साथी। अगला प्रश्न देखिए, टाटा एआईए लाइफ लिमिटेड के द्वारा अपना नया नया एमडी और सीईओ कौन बनाए, किसको बनाया गया है? तो नवीन ताहिलानी ये बने हैं टाटा एआईए के क्या नए नए एमडी और सीईओ। ऋषि श्रीवास्तव से अपना पदभार ग्रहण करने वाले, मतलब इन्हीं की जगह पर ये आने वाले। आप देख सकते हैं नवीन महोदय को। अगला प्रश्न देखिए, गेंदबाज ऑलराउंडर श्रीपली वीराकोड्डी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। वे किस देश की खिलाड़ी थी? तो श्रीलंका की खिलाड़ी थी। 2006 में डेब्यू किया था। काफी काफी पसंद किया जाता था इन्हें श्रीलंका की टीम से खेलते हुए, आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, महान जैज गायिका एनी रॉस का निधन हो गया है। वे किस देश से आती थी? तो इंग्लैंड से आती थी। 1930 में इसका जन्म हुआ था। पहले गाना गाती थी, बाद में फिल्म इंडस्ट्री में भी इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, बहुत फेमस शख्सियत थी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।